मुझे नहीं लगता भाभी को अपने नाटकों से बहकाना चाहिए था। शायद वो डेनिस की वजह से रुकी थी।
तुम्हें उससे दूर रहना चाहिए, खासकर उसके बाद जो तुमने किया था तीन साल पहले।
मैं बहुत तंग आ चुकी हूँ और थक चुकी हूँ तुम्हारा मुझ पर शक करने से। मैं तुम्हें परेशान होते हुए देखती हूँ जब मैं पेट्रो की बेटी के साथ खेलती हूँ। तुम उसे कभी मेरे साथ अकेला नहीं छोड़ते हो।
डैड के गुजरने के बाद मुझे कंपनी को पूरी तरह से संभालना पड़ा। ज़्यादातर मैं इंटरनेशनल पार्टनर्स से डील कर रहा था। जब मैं यहाँ नहीं था तब मिकिता ने कुछ पेपर साइन किए हैं।
बोलते रहो।
आखिर वो आया कहाँ से? तुमने मुझे बाहर निकाला, मैंने अपने शरीर से भुगतान किया, और क्या चाहिए तुम्हें? हाँ?
तुम मेरे साथ चालाकी कर रही थी। मैंने तुम्हारे लिए अपने काम को जोखिम में डाला, अब तुम मुझे कूड़े की तरफ फेंकना चाहती हो।
हाथ हटाओ।
मैं मैं अपने आप को माफ नहीं कर पाया असली Yana को रोक ना पाने के लिए। उन बहनों का अपने चेहरे को बदलना, वो सब अतीत था। मेरे कंधों से एक बोझ हट चुका है।
तुम्हें समझना होगा, इस हालत में दूर भागना और लोगों के कॉल्स नजरअंदाज करना ठीक नहीं है। Ana थोड़े दिनों के लिए यहीं रहेगी, लेकिन वो तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाएगी।
ये सच नहीं है। ये ये एक झूठ है।
मैंने तुम्हारे परिवार के साथ वही किया जैसा उन्होंने मेरे परिवार के साथ किया था।
हाँ? मेरा पासपोर्ट कहाँ पर है? मेरे कागजात कहाँ पर है? क्या आपने उन्हें लिए थे? आपके पास हक नहीं है मेरी चीजों को छूने का।
नहीं, तुम्हारे पास हक नहीं है। तुम्हें नकली पासपोर्ट क्यों चाहिए?
आपसे कोई मतलब नहीं है। जो चुराया है वो वापस दो और मैं जाऊंगी।
Yana, तुम्हें अस्पताल जाने की जरूरत है। मैं एम्बुलेंस पहले ही बुला चुकी हूँ। तुम इस बार कहीं नहीं जाओगी।
मरो डबरोवस्की कहीं के।
डेनिस!
Sulphuric acid.
क्या तुम अभी भी जाना चाहती हो?
नहीं, मैं कहीं नहीं जा रही हूँ।
प्लीज एक बार फिर से कहो।